तो दोस्तों आप ये जो वीडियो देख रहे हैं, ये लास्ट वीडियो है Chitrakoot राइड का। और ये जो आप तिराहा देख रहे हैं, यहाँ से आप अगर राइट जाते हैं तो आप Guptgodavari जाते हैं और आप अगर लेफ़्ट जाते हैं तो आप सतना निकल जाएंगे। और जब अभी हम लोग जो जाएंगे वो Guptgodavari घूमने जाएंगे। तो दोस्तों हम लोग Guptgodavari ऑलमोस्ट पहुँच गए हैं। और ये जो है ये Guptgodavari का जो बस स्टैंड है, आप अगर बस स्टैंड बस से आते हैं तो आप यहीं पर आ, उतर जाइएगा। और उसके बाद यहाँ से आपको करीब करीब एक से आ, एक किलोमीटर के आसपास आपको वॉकिंग डिस्टेंस करके जाना पड़ेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आज संडे होने की वजह से यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भीड़ है और बहुत ही लंबी लाइन लगी हुई है। और आप अगर Guptgodavari के अंदर जाते हैं तो आपको ट्वेंटी रुपीज़ का टिकट चार्ज भी लगता है। तो दोस्तों हम लोगों ने डिसाइड किया है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इस वजह से हम लोग निकल रहे हैं, क्योंकि हम लोग कल रात में भी दस बजे तक आ, बाइक चलाए, उसके बाद अभी भी कंटिन्यू बाइक चलानी है और अभी दो सौ चालीस किलोमीटर बाकी है। तो काफ़ी ज़्यादा थकने के बाद आ, मन नहीं हुआ कि अंदर जाने का। लेकिन आप अगर Chitrakoot आते हैं तो Guptgodavari ज़रूर जाएं, क्योंकि ये बहुत ही प्यारी प्लेस है। मतलब Chitrakoot में मुझे दो तीन प्लेस बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी, जिसमें से Guptgodavari उनमें से एक है। तो दोस्तों इसी तिराहे में पेट्रोल पंप भी है। आप अगर अपनी बाइक से या कार से आते हैं तो यहीं पर फ्यूल फुल करवा लें, क्योंकि इसके बाद जो है करीब करीब बीस पच्चीस किलोमीटर बाद ही आपको पेट्रोल पंप मिलेगा। और ये जो आप पूरा जंगल देख रहे हैं ये Chitrakoot का ही जंगल है। काफ़ी बड़े एरिया में बसा हुआ ये जंगल है। ऑलमोस्ट जो पूरा Chitrakoot है ये पूरा जंगल में ही बसा हुआ है। तभी भगवान राम जी यहाँ पर अपना चौदह वर्ष का वनवास पूरा करने आए हुए थे। और दोस्तों आप अगर कानपुर साइड से आते हैं तो अभी जो आपने तिराहा देखा था वहीं से जो रोड गई हुई है वो आपको कानपुर के लिए ले जाएगी। तो दोस्तों हम लोग ऑलमोस्ट अब जो है आज सतना पहुंचने ही वाले हैं। यहाँ से दस से पंद्रह किलोमीटर का जो है वो डिस्टेंस बचा हुआ है सतना के लिए। तो दोस्तों आप इस बोर्ड में भी पढ़ सकते हैं कि अपनी जो है वो सतना में एंट्री हो चुकी है। Welcome to smart city Satna. और काफ़ी हरा भरा और काफ़ी सुंदर शहर है सतना, काफ़ी कुछ है। एक दिन यहाँ पर भी आकर और पूरी जो सतना की आजू बाजू की tourist places हैं इनको भी मैं कवर करूँगा किसी दिन, जिस भी दिन मैं आऊँगा। और अभी तो फ़िलहाल हम लोग डायरेक्ट sihora के लिए निकल रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा टायर्ड हो गए हैं क्योंकि दो से तीन बज गए हैं और अभी तक हम लोग अभी सतना में ही हैं। अभी हम लोगों को काफ़ी लंबा सफ़र तय करना है यहाँ से। तो दोस्तों सतना से जो sihora का डिस्टेंस है वो 180-160 किलोमीटर्स का अप्रॉक्स बचा हुआ है, लेकिन जो यहाँ से जबलपुर का डिस्टेंस है वो दो सौ आठ किलोमीटर दिखा रहा है।
तो काफ़ी लंबा भी सफ़र पूरा करना है। तो दोस्तों ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये टेंथ वीडियो है इस पूरी राइड का। तो आपको ये राइड पूरी कैसी लगी आप मुझे बताइएगा, जिसमें कि हम लोग, आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग फर्स्ट वीडियो में कैसे बागेश्वर आए और फिर बागेश्वर मैंने आपको घुमाया सेकेंड वीडियो में। उसके बाद हम लोग खजुराहो गए, खजुराहो मैंने घुमाया आपको, और खजुराहो से फिर हम लोग Chitrakoot आए और फिर Chitrakoot भी आपको मैंने घुमाया। और अभी हम लोग सतना में हैं और सतना से होते हुए अब हम लोग sihora के लिए निकल रहे हैं। तो ये पूरी राइड में जो आपको वीडियो दिखी वो कैसा लगा आपको, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और दोस्तों अब कुछ ही देर में हम लोग मन, मैहर पहुंचने वाले हैं और मैहर से भी जो sihora का डिस्टेंस है वो 120 किलोमीटर्स बचा हुआ है। तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, मुझे लगता है रात में आठ बज जाएंगे हम लोगों को sihora पहुंचते पहुंचते। मतलब मैं सोच रहा था कि रात ना हो पाए, लेकिन काफ़ी लेट होने की वजह से शायद टाइम लग ही जाएगा, क्योंकि गाड़ी जो है उसको रेस्ट दे देकर भी जाना पड़ेगा। रेगुलर गाड़ी भी नहीं चला सकते क्योंकि सुबह से ही बाइक चला रहे हैं और शाम हो चुकी है। शाम का व्यू देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर नज़ारा लगता है। आ, मैंने लास्ट टाइम जब मैं मैहर आया था तो इस उस टाइम भी मुझे यहाँ पर शाम हो गई थी और जो शाम का व्यू बनता है वो बहुत ही अल्टीमेट बनता है। और मैहर से कटनी के बीच में एक रेस्टोरेंट पड़ता है दोस्तों, जो कि शाम के टाइम पर बहुत ही सुंदर लगता है जब इसकी लाइट आइट पूरी जल जाती हैं, तो काफ़ी अच्छी लोकेशन में भी है। और अब हम लोग जो है वो कटनी पहुंच गए हैं और करीब एक घंटे बाद हम लोग sihora पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों अब हम लोग sihora भी पहुंच चुके हैं। पूरी वीडियो दोस्तों मैंने इसलिए भी नहीं बनाई क्योंकि कटनी और मैहर के रास्ते में ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूं और काफ़ी ज़्यादा थक भी गए थे, इसलिए हम मैंने पूरा वीडियो कवर नहीं किया हुआ है इसके बीच में। और हाईवे हाईवे था, ऐसा दिखाने के लिए भी कुछ नहीं था। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को भी यहीं ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अब अपनी नेक्स्ट राइड पर। तो देखते हैं हम लोग कहाँ जाएंगे अब।